नमस्कार दोस्तों, टेक वीडियो में आपका एक बार फिर स्वागत है मैं ग्यान अंदरपांडे आज आप लोगों के लिए एक बार फिर एक नया वीडियो लेकर आएं जिसमें मैं आज आप लोगों को आफ ग्रिट सोलर सिस्टम के बारे में बताऊंगा जब बिजली बचत करने की बात आती है तो हम solar panel की मदद लेते हैं solar panel दिन के समय में हमारी बिजली की काफी बचत कर सकता है अगर हम घर में सामाने बिजली का इस्तिमाल करते हैं जैसे की light जलाने के लिए, पंखा चलाने के लिए तो हम battery backup दोरा रात को भी काफी हद तक बिजली की बचत कर सकते हैं दोस्तों अगर आप solar system के बारे में research करना शुरू करेंगे तो आपको पता चलेगा कि solar system रही प्रकार के होते हैं जिसमें से एक off-grid solar system का भी नाम आता है आज हम बात करेंगे इसी topic पर कि off-grid solar system क्या होता है लेकिन solar panel दो प्रकार से set किये जाते हैं on-grid और off-grid या दोनों set आप बिल्कुल एक दूसरे के विपरी जगह के लिए इस्तमाल किये जाते हैं on-grid system के बारे में मैंने एक वीडियो पहले से ही बना रखा है इसका link में description में दे रखा है आप वहाँ से on-grid के बारे में देख सकते हैं off-grid system का इस्तिमाल ऐसी जगह पर किया जाता है जहां पर बिजली कुछ ही घंटें आती हैं ऐसी जगह off-grid system लगाया जाता है इसमें solar panel के साथ solar inverter लगाया जाता है और बैटरी हैं लगाया जाती है जिससे कि solar panel से वह बैटरी चार्ज हो जाती है और रात के समय में भी आपको बिजली मिलती रहती है जिस तरह से on-grid solar system को grid याने electrical supply से जोड़ा जाता है उसी तरह off-grid system को नहीं जोड़ा जाता है अगर आप इस solar system अपने घर में बैठाते हैं तो आप बिना बिजली की connection लिए ही 24 घंटे बिजली की सुधा उठा सकते हैं और अगर आपने पहले से बिजली की connection भी ले रखी है तो इसमें भी connect कर सकते हैं यह इनकी सामानने से उदारण है कि on-grid solar system कहा काम करता है और off-grid solar system कहा काम करता है जैसे कि पहले ही आपको बताया गया है कि off-grid solar system की मदब से आप बिजली की बैटरियों में इस्टोर कर सकते हैं और जब भी main supply नहीं आती है या रात के समय में आप बैटरी के द्वारा इस बिजली का इस्तिमाल कर सकते हैं off-grid solar system में बिना main supply की या सीधे solar panel पर कोई बड़ा उपकरण चलाने के लिए हमें ज्यादा बड़े inverter की बैटरी की आवशकता होती अगर हम 71100 VA का inverter और एक बैटरी का इस्तिमाल करते हैं तो उस पर हम सिर्फ हमारे घर के पंखे और light इत्यादी चला सकते हैं लेकिन अगर हमें बड़ा उपकरण चलाने हैं जैसे के freeze, air condition, इत्यादी इसके लिए हमें कम से कम 5000 VA का inverter लगाना पड़ेगा और जिस पर कम से कम 4 बैटरी लगानी पड़ेंगे तभी हम बड़े उपकरण को इस पर चला सकते हैं हमें बैटरी का इस्तिमाल करना पड़ता है इसलिए या काफी महंगा हो जाता है और बैटरी की life ज्यादा ज्यादा 2-3 साल होती है उसके बाद में हमें बैटरी यां बड़नी पड़ती है जिसके लिए हमें और पैसे देने पड़ते हैं सोलर सिस्टम लगवाने से पहले आपको यह देखना होगा कि घर में में सप्लाई कितनी आती है अगर आपके घर में दिन में समय में 3-4 गंटे पावर सप्लाई आती है तो अन ग्रिट सिस्टम लगवाने का कोई फायदा नहीं होगा जब आपके घर में में सप्लाई नहीं होगा अच्छा पावर वैकप मिलता रहेगा उम्मेद करते हैं दोस्तों, वीडियो आपको समझ में आई होगी, ऐसी वीडियो आफ्डिरट सिस्टम से सम्बंधित कोई भी क्यक्ति वेशन हो, कोई भी शुझा ओ तो आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं, जाते हैं वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, प्रसक्राइब क साथ में घंटी वाला बटन भी दबाएं धन्यवाद दोस्तों